hello doston, Meer home kitchen में आप सभी का स्वागत है। उम्मीद करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे। तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही मज़ेदार से समोसे जो आपको बहुत पसंद आएंगे। वीडियो अच्छे लगे तो प्लीज़ video को like share kar dijiye, दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। channel पर अगर नए हैं तो प्लीज़ channel को subscribe kar lijiye. तो चलिए फिर शुरू करते हैं आज की ये recipe. तो इस recipe को बनाने के लिए मैंने यहाँ दो कप मैदा ली है। आप इसकी जगह गेहूं का आटा भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जो लोग मैदा नहीं खाते हैं वही आटे का इस्तेमाल कर सकते हैं और जो खाते हैं वो यहाँ मैदा का ही इस्तेमाल करें, क्योंकि हम यहाँ समोसे बना रहे हैं जो मैदा से ही बनते हैं। तो यहाँ हम आधा चम्मच मैंने अजवाइन ली है, हाथ से क्रश करके डाल देते हैं और दो से तीन चम्मच मैंने यहाँ रिफाइंड लिया है, इसे डाल देते हैं मोइन के लिए। इससे हमारे जो समोसे हैं वो बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनेंगे। और आधा चम्मच नमक डालेंगे और एक बारी से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इसी तरीके से आप होल्ड करके देख लीजिए, अगर हो रहा है तो मोइन एकदम परफेक्ट है। और अगर ये आपकी मुट्ठी में होल्ड नहीं हो रहा है तो आप इसमें एक चम्मच रिफाइंड और डाल सकते हैं। और थोड़ा थोड़ा सा पानी डालकर इसे हम आटा लगा लेते हैं। तो यहाँ हम आटे को बहुत ज़्यादा पतला नहीं लगाएंगे, हमें थोड़ा सा टाइट आटा ही चाहिए। तो चलिए आटा लग चुका है, साइड पे रख देते हैं। तो इसकी हम स्टफिंग तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ मैंने समोसे के स्टफिंग के लिए चार आलू लिए हैं, जिन्हें मैंने दो सीटी आने तक उबाल लिया था और उबालने के बाद मैंने इन्हें फ्रिज में दो घंटे के लिए रख दिया था। काफ़ी अच्छे से ठंडे हो चुके हैं और टाइट भी हो चुके हैं। जब भी आप समोसे बनाएं या तो रात में ही उबाल के रख दें आलू, या फिर आप इन्हें सुबह में उबालें तो दो घंटे के लिए ज़रूर रख दीजिए फ्रिज में। अच्छे से ठंडे भी हो जाते हैं और ये थोड़े से टाइट भी हो जाते हैं। अगर टाइट हो जाते हैं तो हमारी स्टफिंग अच्छी बनती है और समोसे भी अच्छे ही बनते हैं। और अगर ये आलू थोड़े से मतलब ढीले रहेंगे, लूज़ रहेंगे, तो स्टफिंग हमारी पतली हो जाती है जो समोसों में अच्छे से नहीं भर पाती। तो चलिए आलू को हम क्रश कर लेते हैं। एक प्याज लिया है बारीक काट कर, उसे डाल देते हैं। चार से पाँच हरी मिर्ची ली है, काफ़ी सारा हरा धनिया लिया है, उसे भी डाल देते हैं। थोड़ा सा अदरक लहसुन मैंने कद्दूकस करके लिया है। अदरक लहसुन अगर आप नहीं खाते हैं तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, थोड़ा सा मैंने यहाँ भुना पिसा जीरा डाला है और मैंने यहाँ एक चम्मच साबुत धनिया लिया था जिसे मैंने तवे पर रोस्ट कर लिया था और अब मैंने उसे हाथ से क्रश करके डाला है। आधा चम्मच नमक डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ हमारी स्टफिंग मिक्स हो चुकी है, लेकिन जो सबसे ज़्यादा ख़ास चीज़ है वो है कॉर्नफ्लोर। तो आप यहाँ कॉर्नफ्लोर की जगह चावल का आटा भी ले सकते हैं। तो यहाँ तीन से चार चम्मच कॉर्नफ्लोर डाल दीजिए। इससे हमारी स्टफिंग समोसे से बहुत ज़्यादा बाहर नहीं आएगी, थोड़ी बहुत तो ज़रूर आएगी लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं आएगी। तो चलिए स्टफिंग तैयार है, इसे साइड पे रख देते हैं और आटा भी अच्छे से सेट हो चुका है।
तो चलिए हम इसे दो भाग में डिवाइड कर लेते हैं। एक हिस्सा उठाकर हम ढककर रख देते हैं और दूसरे को हम बेल लेते हैं। तो चलिए इसे बेल लेते हैं और ध्यान रहे बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं बेलना, बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं बेलना। और अगर आपको थोड़ा बेलने में दिक्कत हो रही है, वैसे तो ये चिपकेगा नहीं क्योंकि हमने इसमें मोइन डाला है, लेकिन अगर आपको दिक्कत आ रही है तो आप इस पर सूखा मतलब मैदा भी स्प्रिंकल कर सकते हैं, तब बेल लीजिए। तो यहाँ रोटी बेलकर तैयार हो चुकी है। मैं इसकी मोटाई दिखा रही हूँ आपको, बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं रखा और बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं। तो चलिए इसकी एक पट्टी निकाल लेते हैं। तो यहाँ हमें इसे पट्टी में बनाना है, तो एक पट्टी हम इसकी निकाल लेते हैं और दूसरे को भी हम बेल लेते हैं। तो इसी तरीके से हमें जितना भी आटा है उसकी इसी तरीके से पट्टी बनाकर तैयार करनी है। तो चलिए बना लेते हैं। तो यहाँ हमने दूसरी पट्टी भी बनाकर तैयार कर ली है। इसी साइज की जितना मतलब आपको जो भी साइज रखना है दोनों पट्टियाँ आप बराबर ही रखें। तो अब हमने जो स्टफिंग बना के रखी थी उसे हम अच्छे से फैला देते हैं। तो एक पट्टी पर फैला देते हैं। तो चलिए फैला लेते हैं अच्छे से। तो चलिए यहाँ हमने अच्छे से स्टफिंग लगा ली है और अब हम जो दूसरी वाली पट्टी बना के रखी थी उसे हम ऊपर से सेट कर देंगे। आप देख सकते हैं मैं किस तरीके से कर रही हूँ। अच्छे से इसे अगर आपको थोड़ा मैदा है थोड़ा खींच जाती है, अगर थोड़ी बहुत छोटी रह जाए तो आप उसे थोड़ा सा खींच कर बड़ा कर सकते हैं। और इस तरीके से आप इसे लेवल में ले आइए, मतलब इकसार कर दीजिए। वैसे तो स्टफिंग में हमारी में कोई गुठलियाँ वगैरह नहीं है जो हमें दिक्कत करेगी। बहुत अच्छे से बहुत ज़्यादा आसानी से ये समोसे बनकर तैयार हो जाते हैं और कोई दिक्कत भी नहीं आती है। तो चलिए अब हम इन्हें कट कर लेते हैं। फालतू का जो थोड़ा बहुत अगर पार्ट है तो आप उसे कट कर दीजिए और इस तरीके से आप इसे एक एक इंच की पट्टियाँ इसकी कटिंग कर लीजिए। तो यहाँ देख सकते हैं एक कटिंग करके मैं आपको दिखा देती हूँ। इस तरीके से कटिंग कर लीजिए और थोड़ा सा इसे आप घुमा दीजिए। तो देख सकते हैं मैं किस तरीके से कर रही हूँ। इसी तरीके से हम अपने समोसे बनाकर तैयार कर लेते हैं। तो चलिए बना लेते हैं। तो सारे समोसे हमें इसी तरीके से तैयार करने हैं। तो चलिए हमारे सारे समोसे तैयार हो चुके हैं और अब हम गैस की तरफ चलते हैं। गैस पर हमने कढ़ाई चढ़ा दी है, तेल डाल दिया है, तेल अच्छे से गर्म हो चुका है। तो चलिए एक एक करके समोसे डाल देते हैं। हमें एक साथ बहुत सारे समोसे बिल्कुल नहीं डालने, चार से पाँच पीस ही हम डालेंगे और गैस का फ्लेम हमें लो टू मीडियम ही रखना है। फर्स्ट में आप डालते समय इसका गैस का फ्लेम हाई कर सकते हैं, तेल अच्छी से गर्म हो जाए उसके बाद आप मीडियम कर दीजिए। इससे हमारे समोसे क्रिस्पी बनेंगे। अगर हमने हाई कर दिया तो समोसे तो अच्छे से बन जाएंगे लेकिन वो क्रिस्पी नहीं बनेंगे, सॉफ्ट सॉफ्ट रहेंगे, वो अच्छे बिल्कुल नहीं लगेंगे।
और डालने के तुरंत बाद आप इन्हें कलछी से बिल्कुल मत चलाइएगा। जब ये ऊपर आ जाए तभी आप इन्हें कलछी से छेड़िएगा। तो चलिए देख सकते हैं थोड़े से क्रिस्पी हो चुके हैं और अब मैं इन्हें कलछी लगा रही हूँ तो ये बिल्कुल भी इनका शेप ख़राब नहीं हो रहा है। तो इसी तरीके से हम अपने समोसों को बढ़िया से फ्राई कर लेते हैं। तो यहाँ हमें गैस का फ्लेम ध्यान रखना है, मीडियम ही रखना है और लो रखना है, हाई बिल्कुल नहीं करना। तो यहाँ हमारे समोसे अच्छे से सिक चुके हैं। तो चलिए एक बैच सिककर तैयार हो चुका है, इन्हें हम निकाल लेते हैं और बाकी के जो समोसे बचे हैं उन्हें भी हम अच्छे से फ्राई कर लेते हैं। तो इसी तरीके से हम अपने सारे समोसे बनाकर तैयार करेंगे। तो यहाँ हमारे समोसे बनकर तैयार हो चुके हैं, बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी हैं और देखने में कितने ज़्यादा सुंदर लग रहे हैं। तो अगर घर पर कोई गेस्ट आ रहा है या छोटी मोटी कोई पार्टी है तो आप इन्हें पहले से बनाकर फ्रिज में रख सकते हैं और आप इन्हें बाद में जब मन चाहे तभी आप इन्हें फ्राई करके सर्व कर सकते हैं। और यकीन मानिए बहुत ही ज़्यादा मज़े के लगते हैं। एक बार आप इन्हें ज़रूर से ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएंगे। तो कैसी लगी आपको आज की ये रेसिपी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए। तो मिलते हैं कल एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए ढेर सारा एंजॉय कीजिए और मुझे इजाज़त दीजिए। Bye, take care.